तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung के मोबाइल के आपको हिडन फीचर बताने वाला हूँ, या बोल सकते हैं samsung galaxy की आपको हिडन टिप बताने वाला हूँ। ये जो टिप बताने वाला हूँ वो है विजार्ड्स के ऊपर। दोस्तों ये नए फीचर, ये टिप क्या है, कैसे उसको यूज़ करेंगे या आपके अपने मोबाइल में कैसे उसका यूज़ कर पाएंगे, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको ये बताने वाला हूँ विजार्ड्स के बारे में, जो कि samsung की तरफ से बिल्ड इन अधिकतर मोबाइलों में बिल्ड इन आता है। अगर किसी में नहीं होता तो आप डायरेक्ट उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। और अभी जो मैं बताने वाला हूँ उस पर एक नया अपडेट आया है। अपडेट आने के बाद उसमें नए फीचर को जोड़ दिया गया है, या बोल सकते हैं जो उसका विजार्ड्स बहुत ही अच्छा कर दिया गया है। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में नहीं है तो आपको जाना होगा अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पर सर्च मार लेना है पिक्चर्स फ्रेम विजार्ड्स, आपको दिख रहा होगा। आपको इसको इंस्टॉल या अपडेट कर लेना है। आप यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर ये लेटेस्ट अपडेट कब आया है, तो मैं आपको तारीख भी दिखा देता हूँ। 29 अक्टूबर को यहाँ पर एक नया फीचर को जोड़ दिया गया है, जो कि उन्होंने डिस्क्राइब नहीं करा, बट मैं आगे आपको बताने वाला हूँ क्या-क्या नए फीचर जोड़े गए हैं और उसका कैसे यूज़ कर पाएंगे। आपको अपने मोबाइल में इसको डाउनलोड या इंस्टॉल कर लेना है। तो दोस्तों इंस्टॉल और अपडेट करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर जाना है जहाँ पर आपको उस विजार्ड्स को लगाना है। वहाँ पर आने के बाद आपको थोड़ी देर यहाँ पर क्लिक करके रखना है। यहाँ पर आपको जाना है विजार्ड्स वाले ऑप्शन पे। जैसे ही विजार्ड्स वाले ऑप्शन पे जाएंगे आप यहाँ पर सर्च मारेंगे तो आपको ये मिल जाएगा पिक्चर फ्रेम करके, आपको दिख रहा होगा। आप यहाँ से उसको खोलेंगे तो आप यहाँ से दो तरीके से ऐड कर सकते हैं। अगर आप यहाँ डायरेक्टली ऐड करेंगे तो जो सी भी स्क्रीन जो होगी वहाँ पर फ्री होगी, वहाँ चले जाएगा। यहाँ पर आपको करना क्या होगा, फ्रॉम पिक्चर, फ्रॉम एल्बम और रैंडम आप कहीं भी चूज़ कर सकते हैं। अगर आप एल्बम चूज़ करेंगे तो आपको कुछ फोटोज़ को चूज़ करना होगा और वो वहाँ पर ऐड हो जाएंगे। जैसे मैंने यहाँ पर स्क्रीन वाला फोल्डर ऐड कर दिया, स्क्रीनशॉट वाला, तो ऑटोमेटिक यहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो ये होता है नॉर्मल वाला। और अगर आप चाहते हैं ये एक सिंपल तरीके से ड्रैग कर सकते थे, अगर आपको इस स्क्रीन पे लाना है तो विजार्ड्स पे जाना है, यहाँ पर क्लिक करना है और इसको थोड़ी देर यहाँ प्रेस करके रखेंगे तो आप यहाँ पर उसको डाल सकते हैं। और यहाँ पर भी आप फ्रॉम एल्बम और रैंडम चूज़ कर सकते हैं। मैंने एल्बम पे गया, एल्बम चूज़ करेंगे पिक्चर पे, मतलब आप एक पर्टिकुलर पिक्चर भी चूज़ कर सकते हैं। लाइक मैंने यहाँ पर ये कर दिया, अब ये यहाँ पर आ गया है। अब इसको मॉडिफाई करना हो तो आप इस हिसाब से रिसाइज भी कर सकते हैं, जैसा रिसाइज लेना हो, बड़ा छोटा, आप यहाँ से उसको पूरी तरह से रिसाइज भी कर सकते हैं। और अगर आप इसमें कुछ लेआउट भी चेंज करना चाहें तो उसका लेआउट भी चेंज कर सकते हैं। लेआउट चेंज करने के लिए आपको थोड़ी देर इसको क्लिक करके रखना है या जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाएंगे तो आपसे पूछेगा किस लेआउट में चाहिए आपको, कितनी इमेज चाहिए यहाँ पर, तो आप यहाँ पर पर्टिकुलर पिक्चर भी चेंज कर सकते हैं। अगर यहाँ पर जाए तो मैं यहाँ पर अपनी पिक्चर्स लगाता हूँ। मैं एल्बम पे आ गया, एल्बम पे आने के बाद मैंने यहाँ पर रिसीव में आ गया और जो भी मेरी यहाँ पर पिक्चर्स है मैं अपनी यहाँ पिक्चर्स को सिलेक्ट कर लेता हूँ। मैंने अपनी पिक्चर्स को सिलेक्ट करा, यहाँ से डन करा और मेरी पिक्चर्स आ गई हैं, आपको दिख रहा होगा। और यहाँ पर आपको नीचे लेआउट वाला ऑप्शन भी दिख रहा है। अगर आप चाहते हैं कि दो आ जाएं इकट्ठे, दो कर सकते हैं, तीन चार आ जाएं तो तीन कर सकते हैं, और यहाँ पर ऐसा चाहें तो ऐसा भी ले सकते हैं। आपको जोन सा भी लेना है उस पर सेलेक्ट कर लेना है। तो लाइक मैंने ये ले लिया, इसके बाद मैंने यहाँ से डन कर दिया। तो अब मेरी फ़ोटोज़ जैसी होंगी वहाँ पर वो ऑटोमेटिक आ गया है। आप चाहें तो उसको चेंज भी कर सकते हैं, ऑटोमेटिक ही फ़ोटोज़ चेंज होती रहेंगी। इसको दोबारा यहाँ पर क्लिक करके रखेंगे, सेटिंग पे जाएंगे तो आप चाहते हैं कि ये वाला आ जाए तो आप उसका फिर लेआउट चेंज कर सकते हैं। और कितने सेकंड में फ़ोटो चेंज हो आप यहाँ पर टाइम भी सेट कर सकते हैं। मैं मिनिमम थ्री सेकंड मैक्सिमम सात सेकंड तक आप इसको लगा सकते हैं। लाइक मैंने यहाँ थ्री सेकंड कर दिया तो हर थ्री सेकंड बाद फ़ोटो ऊपर चेंज होती जाएगी। यहाँ पर इसकी पोजीशन भी चेंज कर सकते हैं। लाइक अभी देख रहे हैं सेंटर्स पे आ रहा है, अगर फिट टू फ्रेम कर दूंगा तो फ्रेम के हिसाब से सारी फ़ोटो आ जाएगी। और उसके बाद अगर स्ट्रेट टू फिल कर दूंगा तो आप देखेंगे ऐसी फ़ोटो आएगी। तो आपको जैसा यहाँ पर चाहिए अपने हिसाब से उसको लेआउट भी चेंज कर सकते हैं। और अगर आपने डार्क मोड लगा के रखा है तो आप इस ऑप्शन को ऑन कर देंगे तो डार्क मोड के हिसाब से वो एडजस्ट हो जाएगी। तो अब मैं यहाँ से करता हूँ डन। आप देख रहे होंगे आपको इसको दिख रहा है, आप उसको कहीं भी इजीली मॉडिफाई कर सकते हैं। आपको क्लिक करके रखना है, ऊपर नीचे साइज वाइज जैसा भी करना है आप उसको ईजिली यहाँ से मॉडिफाई कर सकते हैं। लाइक आपको यहाँ से पहले यहाँ से छोटा करना पड़ेगा, फिर आप साइड से भी इसका साइज छोटा कर सकते हैं। पहले यहाँ से करेंगे फिर यहाँ से करेंगे तो हो जाएगा। तो आप ऐसे इसको मूव कर सकते हैं। अगर आप उसको रिमूव करना चाहते हैं तो रिमूव करने के लिए आपको यहाँ क्लिक करना है और यहाँ से उसको रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी तो मुझे डिसलाइक भी सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या हो सके तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज के करके भी पूछ सकते हैं। और हो, हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।